कि एगाइज नाव नेक्स्ट पार्ट है हमारा अब्जेक्ट औरेंटेड प्रोगामिंग एंड हमारा पर फूर्थ चल रहा है केंप्यूटर नौलेज चेप्टर का नेमली फनामेंटल आप केंप्यूटर साइनेसे एंड आज हम इसका पार्ट सेकंड डिसकस करेंगे जो कि ह हमारा है नेमली अब्जेक्ट औरेंटेड प्रोगामिंग से प्लस प्लस शाट फॉर ओप डगलोपी बड़ा मज़ीदा टॉपिक है एंड इससे पहले का पार्ट प्रोगामिंग बेसिक है रिलेटेड है जो आपको इसी वीडियो के एंड में टॉप पर मिलेगा बड़ ग हमें बोले तो अमेरिकन टेलिफोन एंड टेलिग्राफ लोकेटेट इन यूएसे यूएसे में पढ़ता है इसके बेल लेबराटीज में सेंटेस्ट बैजरेनी स्ट्रोप ने सी प्लस प्लस प्रोग्रमिंग लेंग्वेज को डेलोप किया है 1980 की बात है ये बैजरेनी स्ट प्रोग्रमिंग लेंग्वेज को डेनिस रीची ने डेलोप किया है ये बात है 1972 की एंड इसको हम ट्रेशनल सी लेंग्वेज भी बोल सकते हैं ओके हम बोड़ रहे थे कि C++ programming C language में as a future add हुआ है and C++ programming language is relative mean as इसको C language का superset भी का जाता है किसको C language का superset का जाता है C++ programming language को C language का superset भी का जाता है गोल में मतलब यह है कि C programming language में आपने जो program बनाया है वो अगर valid program है तो वो program C++ programming language के लिए भी value program हो जाता है तो चलिए C++ objective programming language से पहले जिन programming languages ने जनम लिया है हम उनके भी नाम and developers के नाम with year period के साथ याद रखेंगे now language year developer by सारे programming languages को wording form में याद रखेंगे हम with year period and developer by अबर फर्ष्ट programming language was algal programming language wording form में देखें तो algorithmic language short for algal year was 1960 and developed by international group so next BCPL programming language wording form में देखें तो basic combined programming language year was 1967 developed by martin richard then B programming language B का रिष्टा second one BCPL programming language से जोड़ो 1970 की बात है developer ken thompson and C language we can also call this traditional C year was 1972 developed by Dennis Richie के एंड और सी प्रोगमिंग लंगवेज के एंड और सी इसके डेलोपर के नाम है के फार के निगान एंड और सी फार देनस रिची आपिक हमारा यह एंड आई ऐई सी प्लस प्लस उप्जेक्ट और ट्रोगमिंग लंगवेज का मकसद छिरप और सिर्प और सिर्प बट इन सी प्रोगर्मिंग लिंग्वेज में अपने आप में एक नुमूना है क्योंकि यह हमें बहुत सारे कंसेप्ट्स प्रोवाइड करता है उसमें हमारा एक अब्जेक्ट का भी कंसेप्ट आता है लाइक अब्जेक्ट इनरेटेनस डेटा बेंडिंग पॉलोमेर्फिज लिएज क्यालाता है एंड पेले जो असल में अब्जेक्ट आरेंटेट प्रोगर्मिंग लिएज थी वो थी नेमली स्माल टॉक एंड डाव रिसेंटली सी प्लस प्लस ओपस के नाम से जानते हैं हम इसको देन अब्जेक्ट को शियर करते हैं अब्जेक्ट मीन इस एक ऐसा को अपने तरीके से डिजाइन करता है कलासेज अब्जेक्ट को यूज करके सी प्लस प्लस में साफ्ट वियर डेलॉप करना हो एंड उसको मेंटेनने देनी हो तो इन सब को अच्छे से पेचानो लाइक अब्जेक्ट है कलास है इनेरीटेनस है पॉलमर्फिजम है एब्श् सो फर्ष्ट वान इज अब्जेक्ट जो चीज काम का और अपने बेहवेर में साफ हो वैल्यू गैन करता हो उसको अब्जेक्ट काल कर सकते हैं सेंपली एंड नेक्स्ट इज कलास सेंपल है जितने भी अब्जेक्ट है उन सब के ग्रूप बना के कलास क्रेट करो तो आप उ हासल करता है देन हम उसको अनरी टैनस करते हैं अंड यह हमें एक Rezability Code Provide करता है Minas एक ऐसा Code देता है जो किसी का मौताज नहीं होता है And किसी भी टास्व को अपने अंदाजे से कंपलीट करता है यही होता है Enherit and as Achieved Run Time Polymerism Using Code Rezability And then Polymerism जब एक काम को किसी दूसरे तरीके से किया जाए Then हम उसको Polymerism से जानते हैं मिसाल Customer को अपने अंदाजे से Motivate करो And Shape, Rectangle जो कुछ भी हो कुछ भी ट्रा करो But by different ways Function Overloading and Function Overheading यह C++ के Functionals है जो Polymerism Concept को पाने के लिए Function करते हैं And then Abstraction Abstraction अंदर के सारे Functionals को छपाता है But बाहर वाले Functionals को Show करता है Then हम उसको Abstraction के नाम से जानते हैं मतलब समझाए मतलब यह कि Phone Call Phone Call करो पता होता है कि हम बात करते हैं फून पर But यह नहीं जानते कि Track हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं And C++ में Abstraction को हासिल करने के लिए हम Abstraction Class and Interface को यूज़ करते हैं Abstraction Class Minus यह खुद में एक Pure Virtual Function कंटेन करता है And अपने Sub Classes के लिए यह Interface प्रोवाइड करता है Then हम Abstraction हासिल करते हैं And Last One is Encapsulation Minus जब कोई इल परसन Medical Shop से A Capsule Type Tablet लेता है ठीक होने के लिए And उस Tablet की जो उपर से Bending होती है उपर से उसको डखा होता है With Wrapping किसी खाने के चीज़ को उपर से डखना उसकी Bending Wrapping को हम Encapsulation के थे हैं अब C++ Object-Oriented Programming Language में Bending and Wrapping का क्या काम है बस काम यह है कि जब एक Single Unit में Data and Coding को Collect करते हैं Then Bending and Wrapping करते हैं With Programming तो इस Function को Encapsulation माना जाता है Example Already शेयर किया है हमने कि Capsule Tablet Rapid होता है उपर से with different sort of medicines and topic is about and Thanks for listening and always Allah bless you all Allah नहीं के बान